हेलो एवरीवन, सभी सबसे पहले हम लोग जो है सीटेट को टारगेट करेंगे। और सीटेट में आप लोग जैसे कि जानते हैं कि hindi pedagogy, EVS pedagogy और math pedagogy plays a very important role, बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और हमको इसमें से कम से कम हर एक सेक्शन में पंद्रह पंद्रह नंबर जो है इसमें पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आज अ, समय बहुत कम रह गया है और अ, hindi pedagogy से क्वेश्चन आपके आते हैं, ईवीएस से आते हैं। तो एक क्विक रिवीजन हम लोग आज से स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम लोग hindi pedagogy के क्वेश्चन को देखेंगे, ठीक है। hindi pedagogy से जो क्वेश्चंस आएँगे, तो पहले तो हम लोग थियरी देखते हैं, फिर थियरी के बाद जो है उनके कंटेंट्स को देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे भाषा। आपको पता है कि जब आप सीटेट या टेट की परीक्षा देने जाते हैं तो आपको तीन भाषाओं का चयन करना रहता है। तो कुछ लोग हिंदी कंपलसरी रूप में लेते हैं, फिर आपको ऑप्शनल में दो भाषाएँ दी जाती हैं, एक संस्कृत और एक इंग्लिश। तो उसमें से एक भाषा का सिलेक्शन करना होता है। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे एक्चुअली में भाषा क्या होता है। तो बाबू राम सक्सेना, बाबू राम सक्सेना ने बताया कि भाषा के बारे में उन्हें जानकारी दिया कि भाषा वह माध्यम है। भाषा क्या है? एक माध्यम है जिसकी सहायता से, जिसकी सहायता से कोई भी मनुष्य विचार विनिमय करता है या विचारों का आदान प्रदान करता है, ठीक है ना। भाषा क्या है? वह माध्यम जिसकी सहायता से विचारों का क्या किया जाता है, आदान प्रदान किया जाता है, उसको हम कहते हैं क्या? भाषा। भाषा एक्चुअल में होता क्या है? तो यह एक यादृच्छिक रूढ़ ध्वनि प्रणाली होती है। यादृच्छिक रूढ़ ध्वनि प्रणाली होती है, मतलब कि आप देखोगे कि हिंदी भाषा जो है देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। तो जो भी भाषा जिन लिपियों में लिखी जाती हैं उनमें बहुत सारे संकेतों का इस्तेमाल किया जाता है। फिर उनको ध्वनि को माध्यम से, जैसे वर्ण आप पढ़ते हैं उनको ध्वनि के माध्यम से उसका उच्चारण करते हैं, जो एक भाषा के रूप में जो है, अ, लिखी जाती है या पढ़ी जाती है, ठीक है। तो ये जो संचालित होता है भाषा यादृच्छिक रूप ध्वनि प्रणाली के रूप में होता है, या हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि ध्वनि प्रणाली ये किस रूप में होता है, संकेतों के रूप में होता है। संकेतों के रूप में इसको लिखा भी जाता है और संकेतों के द्वारा इसको समझा भी जाता है, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे कि भाषा का महत्व क्या है।
तो भाषा का महत्व क्या है हमारे लिए, देखिए ध्यान से। सबसे पहले भाषा तो क्या करता है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है विचारों का ये क्या करता है, आदान प्रदान करता है। विचारों का क्या करता है, आदान प्रदान करता है, ठीक है। फिर दूसरा देखिएगा, यह ज्ञान प्राप्ति का एक साधन है, यानी बिना भाषा के हम कोई ज्ञान जो है प्राप्त नहीं कर सकते, तो यह ज्ञान प्राप्ति का एक साधन है, ठीक है। इसके अलावा अगर हमको साहित्य का संवर्धन करना है, कला का संवर्धन करना है, संस्कृति और सभ्यता का विकास करना है, तो इसके लिए हमको किसकी आवश्यकता पड़ेगी, भाषा की आवश्यकता पड़ेगी। के विकास में क्या करता है, भाषा सहायता करता है, ठीक है। तो बिना भाषा के मनुष्य का जीवन संभव नहीं है, या बिना भाषा के मनुष्य जीवन में विकास नहीं कर सकता है, ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज यह है कि मनुष्य जब विचारों का आदान प्रदान करता है तो उसका जो सामाजिक जीवन है, देखिएगा मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, क्योंकि हम समाज में रहते हैं और समाज में हम एक दूसरे के साथ संवाद स्थापित करते हैं, तो सामाजिक जीवन को सार्थक बनाने में, सामाजिक जीवन को सार्थक बनाने में भाषा बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका क्या करता है, निभाता है, ठीक है। अब ये भाषा, भाषा के रूप कौन-कौन से हैं, ठीक है, भाषा के रूप कौन-कौन से हैं, तो देखिएगा भाषा एक तो होती है आपकी मौखिक भाषा, ठीक है, दूसरा सांकेतिक भाषा, संकेतों के रूप में भी भाषा का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, संकेतों के द्वारा भी हम एक अपनी बात किसी दूसरे तक कह सकते हैं। और एक आपका हो गया कौन सी भाषा, लिखित भाषा। तो एक मुख के द्वारा जो भाषा बोली जाती है वो हो गया आपका मौखिक भाषा, उसको जो संकेतों से हम लिखते हैं वो हो गया लिखित भाषा, या पढ़ते हैं तो वो आपका लिखित भाषा के रूप में आ जाता है। और एक संकेतों का इस्तेमाल करके जब कोई बात हम या अपनी कोई विचार को दूसरे तक पहुंचाते हैं तो वो हो गया हमारी क्या हो गया, सांकेतिक भाषा, ठीक है। अच्छा, अब देखिएगा चलन के रूप में अगर हम बात करें, प्रयोग के रूप में जो बात करें, तो प्रयोग के रूप में, प्रयोग के रूप में भाषा, ये दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। एक वो भाषा होती है जो हम अपने वातावरण में यानी आस पड़ोस में इस्तेमाल करते हैं, घर पे इस्तेमाल करते हैं, जो हमारी होती है मातृभाषा। और एक वो भाषा होती है जिसको हम बड़े पैमाने पर और अपनी सभी दैनिक कार्यों में या फिर हम कह सकते हैं कि विभागीय कार्यों में जिस भाषा का इस्तेमाल किया जाता है, शासन प्रशासन में जिस भाषा का इस्तेमाल किया जाता है, उसको राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया जाता है, ठीक है ना। उसको किस प्रकार की भाषा का दर्जा दिया जाता है? राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया जाता है, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पर हमने जो देखा, अब देखिएगा भाषा को दो कैटेगरी में हमने बांटा। एक हमने कहा क्या? मातृभाषा, और दूसरा हमने क्या कहा? राष्ट्रभाषा। तो मातृभाषा दरअसल क्या है, मातृभाषा किसे कहते हैं, ठीक है। तो भाषा का किसी भी बालक के भाषा का जो पहला रूप होता है, किसी भी बालक के भाषा का जो पहला रूप होता है वो होता है उसकी मातृभाषा, ठीक है। इसका अर्थ क्या है? माँ से ग्रहण की हुई भाषा, माँ से ग्रहण की गई जो भाषा है उसे ही हम क्या कहते हैं? मातृभाषा कहते हैं। माँ से जो ग्रहण की हुई भाषा है उसे ही मातृभाषा कहा जाता है, ठीक है। फिर देखिएगा ध्यान से, एक साहित्यकार थे जिनका नाम था बैलार्ड। बैलार्ड ने क्या कहा? घर की बोली को, बैलार्ड ने जो घर की बोली होती है उसको उन्होंने कहा कि यह माता की भाषा है, माता की भाषा। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बैलार्ड के अनुसार घर की बोली क्या कही जाती है? तो माता की भाषा कही जाती है। और इनके अनुसार जो भाषा समाज द्वारा स्वीकृत होता है, जो भाषा समाज द्वारा स्वीकृत होता है उसे क्या कहा जाता है? मातृभाषा कहा जाता है। अब राष्ट्रभाषा के बारे में क्या बात करते हैं? जो राष्ट्र के अधिकतर लोगों के द्वारा या अधिकतम लोगों के द्वारा बोली जाती है, अधिकतम लोगों के द्वारा बोली जाती है, उसे हम क्या कहते हैं? राष्ट्रभाषा कहते हैं। समझ में आ रहा है?
बोली जाती है। और दूसरी चीज, इसका सबसे इम्पोर्टेंट काम क्या है? राजकाज में इसका प्रयोग होता है, यानी प्रशासनिक कार्यों में, शासन प्रशासन के कार्यों में इसका प्रयोग ज़्यादातर किया जाता है। अब इसमें एक बात याद रखना है कि भारत की कोई भी राष्ट्रीय भाषा नहीं है, ठीक है, भारत की कोई भी राष्ट्रीय भाषा नहीं है, अपितु हिंदी जो है भारत में सर्वाधिक लोगों के द्वारा बोला जाता है, लेकिन संवैधानिक रूप से इसको राष्ट्रभाषा का दर्जा अभी तक प्राप्त नहीं है। हिंदी को भारत की राजकीय भाषा, भारत की राजभाषा कहा जाता है, ठीक है, राष्ट्रीय भाषा नहीं कहा जाता बल्कि राजभाषा कहा जाता है, ठीक है, इस बात को आपको याद रखना है। अब इसमें सवाल ये आता है कि जो भाषा शिक्षण हम कर रहे हैं, भाषा शिक्षण का हमारे लिए क्या महत्व है? तो देखते हैं, इसको समझ लेते हैं। भाषा शिक्षण का महत्व, ठीक है, तो भाषा शिक्षण का महत्व हम समझ, हम लोग समझते हैं। देखिए ध्यान से, सबसे पहले भाषा के द्वारा हम साहित्यिक, साहित्यिक प्रवृत्तियों का, प्रवृत्तियों का बोध कर सकते हैं। बोध मतलब ज्ञान कर सकते हैं, ठीक है, साहित्यिक प्रवृत्तियों का ज्ञान कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, भाषा कौशलों, कौशलों में दक्षता प्राप्त करने में हमारी सहायता करता है, दक्षता प्राप्त करने में सहायता करता है। अब मुझे बताइए कि भाषा कौशल कौन-कौन से होते हैं? तो भाषा कौशल होता है सुबोपली, आपने पढ़ा होगा, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। तो इन कौशलों में दक्षता प्राप्त करने में भाषा हमारी क्या करता है? सहायता करता है, ठीक है। साहित्य के रसास्वादन में, साहित्य के रसास्वादन में देखिएगा, हिंदी एक ऐसी विषय है जिसका हम रसास्वादन कर सकते हैं, आनंद ले सकते हैं, क्योंकि इसमें सूक्ष्म भाव और विचारों को बहुत ही अच्छे तरीके से हम कर सकते हैं। इसकी इतनी समृद्धशाली जो है इसका व्याकरण होता है। तो साहित्य के रसास्वादन में भाषा शिक्षण क्या होता है, हमारे लिए बहुत ही आवश्यक है, भाषा शिक्षण आवश्यक है। इसलिए आपने देखा होगा कि जो हिंदी के अच्छे अध्यापक होते हैं, बच्चे उनकी घंटी बड़े प्यार से करते हैं, क्योंकि उनको बहुत ही आनंद आता है। समझ में आ रहा है? अच्छा, दूसरी चीज़ यह है कि भाषा एक ऐसा विषय है जिसमें मौलिक विचार प्रस्तुत किए जा सकते हैं। मौलिक मतलब नए नए। आपने देखा होगा देश के बहुत सारे कवि होते हैं, लेखक होते हैं, जो हमेशा कुछ नई बातों को लेकर के आते हैं और हम सभी को अच्छा भी लगता है, उनकी बातें सुन करके हमको आनंद भी आता है। तो हम कह सकते हैं कि भाषा शिक्षण जो है सृजनात्मक विकास में हमारी सहायता कर सकता है। सृजनात्मक विकास, सृजनात्मक विकास में सहायता करता है। अब देखो यहाँ पे सृजनात्मक शब्द आ गया, तो इसको लिए आप याद रखिएगा कि सृजनात्मकता मतलब क्या। सृजनात्मक का मतलब क्या हो गया कि अगर कोई बालक मौलिक विचार प्रस्तुत करता है, मौलिक विचार मतलब एकदम नया ओरिजिनल विचार प्रस्तुत करता है, तो उस बालक को सृजनात्मक बालक कहा जाएगा। दूसरी चीज, कोई समस्या अगर हम उसको दे देते हैं तो समस्या का वो समाधान करने का मौलिक तरीका खोजेगा या नवीन तरीका खोजेगा। नवीन तरीका खोजता है तो हम कहेंगे कि उस बालक के अंदर वह बालक एक सृजनात्मक बालक है। हालाँकि दुनिया का प्रत्येक व्यक्ति जो इस संसार में आया है उसके अंदर थोड़ी बहुत मात्रा में सृजनात्मकता अवश्य उपस्थित रहती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ध्यान से, अब इसमें एक हमारा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है त्रिभाषा सूत्र। त्रिभाषा सूत्र, त्रिभाषा सूत्र क्या है? त्रिभाषा सूत्र है 1964 और 66 में कोठारी कमीशन ने इसकी संकल्पना प्रस्तुत की। किसकी संकल्पना प्रस्तुत की? त्रिभाषा सूत्र की संकल्पना प्रस्तुत की। ठीक है, समझ में आ रहा है। फिर 1968 में की शिक्षा नीति में नीति में इसके लिए सिफारिश की गई। इसके लिए क्या किया गया? सिफारिश की गई। देखें आंसर। अब एक चीज आपको समझ में आना है, आना चाहिए कि दरअसल ये कह क्या रहा है। तो ये कहता है कि हमको तीन भाषाएँ सिखानी है, बच्चे को तीन भाषाएँ सिखानी है। प्रथम भाषा, द्वितीय भाषा और तृतीय भाषा। लेकिन सवाल यह है कि ये भाषाएँ होंगी कौन-कौन सी? समझ में आ रहा है? ये सवाल होंगी कौन-कौन सी? अब इसको उदाहरण के द्वारा हम समझते हैं। मान लीजिए उत्तर प्रदेश का कोई बालक है और एक बालक जो है वो कर्नाटक का है, ठीक है। तो इस बालक की जो पहली भाषा होगी वो उसकी मातृभाषा होगी। कौन सी भाषा होगी? मातृभाषा। तो मुझे बताइए कि हमारे यहाँ की पहली भाषा कौन सी है? हिंदी है। मातृभाषा हमारी क्या है? हिंदी है। लेकिन कर्नाटक में उसकी मातृभाषा क्या है? कन्नड़ है। <clears throat> यानी कि उत्तर प्रदेश के बच्चे को मातृभाषा के रूप में पहली भाषा हिंदी पढ़ानी है और कर्नाटक की पहली भाषा बच्चे की क्या होगी? कन्नड़ हो जाएगी। अब द्वितीय भाषा में क्या होगा? हिंदी भाषा के रूप में कोई आधुनिक भारतीय भाषा चयन करते हैं। अगर हिंदी भाषी क्षेत्र है तो इसमें हम क्या चयन करेंगे? आधुनिक भारतीय भाषा चयन करेंगे। तो हमारे यहाँ जो आधुनिक भारतीय भाषा क्या है वो हमारे लिए क्या होता है? अंग्रेजी। हम किसका चयन करते हैं? अंग्रेजी का। लेकिन वही कर्नाटक का अगर कोई व्यक्ति है तो द्वितीय की भाषा के रूप में यह किसका चयन करेगा? हिंदी का चयन करेगा। किसका चयन करेगा? हिंदी का चयन करेगा। समझ में आ रहा है? यानी कि अगर हिंदी भाषी क्षेत्र नहीं है, उत्तर प्रदेश से क्या है? यह एक हिंदी भाषी क्षेत्र है, ठीक है। तो हिंदी भाषी क्षेत्र है तो पहली भाषा इसकी हिंदी होगी और दूसरी भाषा क्या होगी? अंग्रेजी होगी। लेकिन अगर कोई कर्नाटक जैसा जगह है तो उसकी पहली भाषा कन्नड़ है तो दूसरी भाषा क्या होनी चाहिए? इसकी हिंदी होनी चाहिए, ठीक है। ये हिंदी भाषी क्षेत्र नहीं है, हिंदी भाषी क्षेत्र नहीं, ठीक है। अब देखो तीसरी भाषा के रूप में हम यहाँ, यहाँ पे आते हैं। तो हमारे यहाँ जो तीसरी भाषा के रूप में क्या पढ़ाया जाता है, तो देखिएगा तीसरी भाषा के रूप में हिंदी भाषी क्षेत्र में हम अंग्रेजी भी ले सकते हैं। तो अगर अंग्रेजी तीसरे स्थान पर लेंगे तो दूसरे स्थान पर कौन सी भाषा हो सकती है? संस्कृत हो सकता है। तो तीसरी भाषा के रूप में हम क्या पढ़ाते हैं बच्चों को? संस्कृत पढ़ाते हैं या उर्दू पढ़ाते हैं। समझ में आ रहा है? संस्कृत या उर्दू पढ़ाते हैं। तो अगर ये तीसरा वाला दूसरे नंबर पे आया, दूसरा वाला कहाँ आ जाएगा? तीसरे नंबर पे आ जाएगा। तो इस तरीके से तीन भाषाएँ हमारी हो गई। वहीं कन्नड़ में अब तीसरे भाषा के रूप में क्या कहा जाएगा? कोई आधुनिक भारतीय भाषा पढ़ाते हैं तो सामान्य तौर पर आधुनिक भारतीय भाषा कौन सा पढ़ाते हैं हम वहाँ पे? अंग्रेजी पढ़ाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से त्रिभाषा सूत्र की जो संकल्पना है वो ये है कि प्रत्येक बच्चे को कम से कम तीन भाषाओं का ज्ञान जरूर होना चाहिए, ठीक है। अब आते हैं कुछ और भी डिफिनीशंस के रूप में। सबसे पहले देखिएगा भाषा अर्जन।
भाषा अर्जन। भाषा अर्जन क्या है? अर्जन करना या अंगीकरण करना, इन दोनों में क्या अंतर है? अर्जन क्या होता है? तो ये अर्जन जो है, भाषा अर्जन एक सहज क्रिया के तहत होगा। सहज क्रिया का मतलब कि हम अचेतन क्रिया, अचेतन प्रक्रिया के तहत हम इसको ग्रहण कर रहे हैं। अचेतन प्रक्रिया, अचेतन प्रक्रिया का मतलब कि किसी व्यवस्थित प्रणाली का प्रयोग नहीं है। यानी भाषा का अर्जन अचेतन प्रक्रिया के द्वारा, मतलब ये कि अर्जन किसी व्यवस्थित प्रणाली द्वारा नहीं है, प्रणाली द्वारा नहीं हो रहा है। बचपन में जैसे आपने देखा होगा कि छोटे-छोटे बच्चे ऐसे शब्दों का प्रयोग कर जाते हैं जिनको हमने सिखाया नहीं है, ठीक है। तो ये कहाँ से सीखते हैं उस चीज को? वातावरण से। भाषा अर्जन कहाँ से होता है? वातावरण से। भाषा अर्जन की पहली प्रक्रिया कहाँ से शुरू होती है? माता-पिता से शुरू होती है, माता-पिता से या उनके परिवार से। उसके बाद नंबर आता है समाज का, और तब जाकर के जब बच्चे स्कूल जाना शुरू कर देते हैं तब वो वहाँ से भाषा अधिगम करते हैं। क्या करते हैं? भाषा अर्जन बच्चा कहाँ से किया? वातावरण से किया। फिर बच्चा आपका जहाँ कहाँ जाएगा? स्कूल जाएगा, तो वहाँ से जो है वो भाषा अधिगम करेगा। तो ये दोनों शब्दों में अंतर हमको जानना जरूरी है। देखिएगा, अब बच्चा क्या कर रहा है? भाषा अधिगम करेगा। तो भाषा अधिगम का मतलब कि हम भाषा अधिगम बच्चा कैसे कर रहा है, तो व्यवस्थित शिक्षण प्रक्रिया, व्यवस्थित शिक्षण प्रक्रिया द्वारा भाषा अधिगम किया जाता है, है सीखा जाता है। समझ में आ रहा है? व्यवस्थित शिक्षण प्रक्रिया द्वारा भाषा अधिगम जो है हम उसमें करते हैं। समझ में आ रहा है? अब देखिएगा, अब हम बात करेंगे भाषा शिक्षण की। भाषा शिक्षण की, तो देखिएगा, भाषा शिक्षण, भाषा शिक्षण क्या है? इसमें दरअसल क्या होता है कि एक अधिक अनुभवी व्यक्ति से, कम अनुभवी व्यक्ति की ओर किसका प्रवाह होता है? कोई जानकारी, किसी प्रकार का ज्ञान, किसी प्रकार का अनुभव। क्या क्या होता है? क्या हो रहा है? प्रवाह हो रहा है। अच्छा देखिए, जैसे मान लीजिए कि अभी आप लोग जो है टेट की तैयारी कर रहे हैं, तो दो व्यक्ति हैं, एक जो है देखिएगा, ये जो है, ये लड़का जो है टेट की तैयारी कर रहा है, लेकिन देखिएगा यह भी एक शिक्षक है, अंतर सिर्फ इतना है कि ये टेट नहीं पास है, और जो इनको पढ़ा रहा है वह भी एक शिक्षक है, लेकिन वो इनसे थोड़ा सा ज़्यादा अनुभव है क्योंकि ये टेट पास है और बच्चों को टेट की तैयारी करवा रहा है। तो इस नाते इनके ज्ञान में थोड़ा सा ही अंतर है। जब ये व्यक्ति टेट की तैयारी करके टेट पास कर लेगा तो वो दोनों के समकक्ष में आ जाएगा। फिलहाल अधिक जानकारी वाले से कम जानकारी वाले को टेट संबंधी जो विषय वस्तु है उसका प्रवाह यहाँ पर हो रहा है। तो ये कौन सी प्रक्रिया चल रही है? भाषा शिक्षण की प्रक्रिया चल रही है। अब इसमें एक बात याद रखना है कि जो भाषा शिक्षण है या जो शिक्षण है ये आपके सारे कंटेंट में आएंगे, याद रखने का। गणित में भी आएगा ये, ईवीएस में भी आएगा, हिंदी में भी आएगा, संस्कृत में भी आएगा। तो शिक्षण क्या है? एक त्रिआयामी प्रक्रिया है। शिक्षण क्या है? एक त्रिआयामी प्रक्रिया है। देखिएगा, इसमें एक कोने पर अध्यापक होता है, दूसरे कोने पर छात्र होता है, तीसरे कोने पर विषय वस्तु होता है। अब मुझे बताइए, ये तीनों जब मिल जाते हैं तो हमारा शिक्षण प्रक्रिया क्या होता है? कंप्लीट हो जाता है। तो अध्यापक से ज्ञान कहाँ तक जाएगा? छात्र तक जाएगा। विषय वस्तु से ज्ञान कहाँ तक जाएगा? छात्र तक जाएगा। अध्यापक क्या करेगा? विषय वस्तु की तैयारी करेगा, और विषय वस्तु की तैयारी जब करेगा तो वो छात्र तक आसानी के साथ, आसानी के साथ ज्ञान का प्रवाह कर पाएगा। ठीक है, इस नाते जो शिक्षक पढ़ाते हैं वो बहुत मेहनत के साथ विषय वस्तु की तैयारी करते हैं। यही कारण है कि शिक्षण प्रविधियां या शिक्षण विधियों के लिए पाठ्य योजना का इस्तेमाल किया जाता है। पाठ्य योजना आपके पाठ्यक्रम से जुड़े होते हैं और पाठ्यक्रम किसके आधार पर बनाए जाते हैं? पाठ्यचर्या के आधार पर बनाए जाते हैं। आगे देखिएगा, अगला बहुत इंपॉर्टेंट है भाषा शिक्षण के सिद्धांत।
भाषा शिक्षण के सिद्धांत। आपने अधिगम के सिद्धांत पढ़ा है, आपने इसके पहले भी बहुत सारे सिद्धांतों के बारे में पढ़ा है, ठीक है ना। तो उन सभी का इस्तेमाल भाषा शिक्षण के सिद्धांतों में भी आ जाएगा। जैसे पहला है हमारा क्रियाशीलता का सिद्धांत। अब मेरी बात समझिएगा, जैसे कि जब हम सीटेट में pedagogy पढ़ रहे हैं तो दो चीजें हैं, एक तो शिक्षक हमारा है, शिक्षक हमारा है, और दूसरा हमारा क्या है, छात्र है। तो दोनों संदर्भ में समझिएगा। क्रियाशीलता का सिद्धांत मतलब कि शिक्षक अगर सक्रिय रह करके पढ़ा रहा है, ठीक है, क्रियाशीलता का सिद्धांत का मतलब शिक्षक अगर सक्रिय रह के पढ़ा रहा है और छात्र सक्रिय रह करके पढ़ रहा है तो वो भाषा अधिगम आसानी से कर लेगा। और जब शिक्षक क्रिया, जब छात्र और शिक्षक दोनों सक्रिय रहते हैं, दोनों क्या रहते हैं, सक्रिय रहते हैं, तो उसमें चिंतन होता है। किस प्रकार का चिंतन होता है? आलोचनात्मक चिंतन होता है। और आलोचनात्मक चिंतन के द्वारा बहुत सारी समस्याओं का समाधान होता है, जिसके द्वारा बच्चा भाषा क्या करता है, सीख पाता है, ठीक है। तो एक चीज और है कि शिक्षार्थी जो है, ये शिक्षार्थी जब सक्रिय रहेगा, मैं इसको एस कर देता हूं, शिक्षार्थी मतलब एस, स्टूडेंट सक्रिय रहेगा तो उसका जो ज्ञान होगा वो किस प्रकार का होगा, अस्थाई होगा। और ज्ञान जब अस्थाई होगा तो वो भाषा को क्या कर पाएगा, सीख पाएगा। दूसरा है रुचि का सिद्धांत। यह सिद्धांत दोनों तरह से इंपॉर्टेंट है। अब देखिएगा, शिक्षक अगर रुचिकर तरीके से पढ़ा रहा है तो बच्चों को समझ में आएगा, और छात्र का अगर विषय में रुचि है तो भी बहुत इंपॉर्टेंट है ये। एक चीज और समझ में आ रहा है। अच्छा, इसमें एक बात और समझिएगा, रुचि के लिए हम बच्चे को क्या करते हैं, प्रेरित करते हैं। रुचि के लिए बच्चों को क्या करते हैं, प्रेरित करते हैं, मोटिवेट करते हैं, तो बच्चा का विषय के प्रति रुचि हो जाता है। और एक बात और रखना, याद रखना है कि अगर हमने कहीं बच्चे को अभिप्रेरित कर दिया है, ठीक है, और बढ़िया तरीके से अभिप्रेरित कर दिया है, तो बच्चे के विषय में रुचि न भी हो तो भी वो अच्छे तरीके से अधिगम कर पाता है। तीसरा जो हमारा है सिद्धांत वो है प्रेरणा या अभिप्रेरणा का सिद्धांत। ठीक, हमको समय समय पर भाषा शिक्षण करते समय ये दोनों के लिए है, हमको अपने आप को स्वप्रेरित करके भाषा शिक्षण करनी है छात्र के लिए, और शिक्षक को क्या करना है, बच्चों को अभिप्रेरित करके ही क्या करना है, पढ़ाना है। तो अभिप्रेरणा के द्वारा क्या होता है कि जब हम छात्र को अभिप्रेरित करते हैं ठीक, तो अभिप्रेरित करने से छात्र क्या हो जाता है? सक्रिय हो जाता है। और छात्र जब सक्रिय रहता है तो वो क्रियाशील हमेशा निरंतर रहता है, क्रियाशील रहता है, निरंतर क्रियाशील रहता है। और जब वो निरंतर क्रियाशील रहेगा तो जो लक्ष्य है, क्या लक्ष्य है? भाषा अधिगम का जो लक्ष्य है, भाषा सीखने का जो लक्ष्य है, उसको वो क्या कर पाएगा? प्राप्त कर पाएगा। ठीक है, क्या कर पाएगा उसको? वो प्राप्त कर पाएगा। ठीक है, अब देखिएगा नियोजन का सिद्धांत। नियोजन यहाँ पे किसके लिए इंपॉर्टेंट है? देखिएगा नियोजन किसको करना है? नियोजन जो है ये टीचर को करना है। मैंने इसकी मूछ बना दिया, देखिएगा नियोजन किसको करना है? टीचर को। नियोजन का मतलब होता है प्लानिंग। क्या होता है इसका मतलब? प्लानिंग। अगर टीचर प्लानिंग के साथ नहीं पढ़ाया ना तो बच्चों को समझ में नहीं आएगा और उसके जो उद्देश्य हैं वो नहीं पूरे होंगे। अच्छा, नियोजन किया क्यों जाता है? उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए, उद्देश्य को निश्चित समय में प्राप्त करने के लिए। पता तो ऐसा थोड़ी ना है कि हाई स्कूल में बच्चों को चार साल लगा दिया पास करने के लिए, या फिर भाषा सिखाने के लिए हमने दो साल लगा दिया। तो उद्देश्य को निश्चित समय में प्राप्त करने के लिए प्लानिंग बहुत आवश्यक है। ठीक है, फिर देखिएगा उद्देश्य निर्धारण का सिद्धांत। हमारे जो उद्देश्य होने चाहिए उसका निर्धारण बहुत स्पष्ट रूप से होना चाहिए। ठीक है, फिर देखिएगा जीवन से संबंधित करने का सिद्धांत। जैसे हम कोई भी बच्चा पढ़ाते हैं तो हम कोशिश करेंगे कि जब उदाहरण हम देते हैं, उदाहरण विषय वस्तु की अवधारणा या भाषा शिक्षण की अवधारणा को स्पष्ट करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जो हम उदाहरण दे रहे हैं, हमारा प्रयास क्या होना चाहिए कि वो उदाहरण कैसा हो, छात्र जीवन से जुड़ा हो। तो जब छात्र जीवन से जुड़ा होता है तो बच्चे उस चीज को अच्छे तरीके से क्या कर पाते हैं, समझ पाते हैं। ठीक है, सातवां देखिए बच्चों, स्वाभाविकता का सिद्धांत। स्वाभाविकता का सिद्धांत देखिएगा, स्वाभाविकता का मतलब कि शिक्षक को कक्षा का स्वाभाविक वातावरण बनाना चाहिए। स्वाभाविक का मतलब कि बच्चा सहज रूप से सीखे, ऐसा वातावरण न हो जो तनाव भरा हो, बच्चा डरा डरा हो। ठीक है, तो कक्षा का एक ऐसा स्वस्थ वातावरण बनाने का प्रयास करना चाहिए। किसको करना चाहिए भाई? शिक्षक को करना चाहिए। किसको करना चाहिए? शिक्षक करेगा तभी तो हो पाएगा। तो कक्षा का स्वाभाविक वातावरण जब होता है तो भाषा अर्जन जो होता है ये प्रभावी होता है। कैसा होता है भैया भाषा अर्जन? ये प्रभावी होता है। ठीक है, फिर आठवां देखिएगा, बोलचाल का सिद्धांत। बोलचाल का सिद्धांत, बोलचाल का सिद्धांत क्या कहता है कि बच्चे को बोलने का अधिक अवसर प्रदान करना चाहिए। कक्षा का वातावरण कभी भी देखिएगा, बहुत सारे शिक्षक इस बात पर विश्वास करते हैं कि आए और बहुत सुंदर बोल करके चले गए, बहुत अच्छा लगा, उनको लगा कि आज तो मैंने बड़ा अच्छा पढ़ाया। लेकिन जिस शिक्षण प्रक्रिया में छात्र शामिल नहीं है, छात्र प्रश्न नहीं करता है, छात्र बोलता नहीं है, वो उतना प्रभावी नहीं है। आपको ये समझना होगा। आप जब भी सीटेट में pedagogy का आंसर देंगे तो इस चीज़ को याद रखेंगे। बच्चे के जो हित हैं उनको ध्यान में रखना है। बच्चे के साथ किसी भी प्रकार का हम क्या कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का हम बच्चे के साथ जबरदस्ती वाला काम नहीं कर सकते हैं, ठीक है, उसके साथ किसी प्रकार की कठिनाई वाला कोई काम नहीं कर सकते हैं। तो बच्चों को बोलने का अवसर प्रदान करना चाहिए। और भाषा शिक्षण के लिए तो बहुत आवश्यक है, बच्चों को बोलने का अवसर देना चाहिए। इससे क्या होता है, भाषा जो अर्जन है, सॉरी भाषा अर्जन नहीं, भाषा अधिगम जो है, ये क्या होता है आपका प्रभावी होता है। भाषा अर्जन तो वातावरण से होता है, लेकिन जब हम कक्षा की व्यवस्थित प्रणाली के तहत भाषा को ग्रहण कर रहे, करते, कर रहे हैं तो भाषा अर्जन नहीं, उसको हम क्या नाम देंगे, भाषा अधिगम नाम देंगे। क्या नाम देंगे, भाषा अधिगम नाम देंगे, ठीक है। चलिए अगले नेक्स्ट देखते आगे बढ़ते हैं। आवृत्ति का सिद्धांत कौन सा नंबर था, आठ के बाद नौवां नंबर आएगा। नौवां देखिएगा, ये हमारा है आवृत्ति का सिद्धांत, मतलब कि विषय वस्तु को बार बार दोहराना। एक बात आप याद रखिएगा, वही शिक्षक सबसे बढ़िया माना जाता है या उसके बच्चे बड़े आसानी के साथ सीखते हैं जो पढ़ाते समय एक विषय वस्तु को बार बार दोहराते हैं। अब ये होगा क्या, छोटे कक्षाओं में ये काम हमको अधिक करना है। जैसे बड़े कक्षाओं में हम चलते चले जाएँगे, इस प्रक्रिया को अगर हम कम भी कर देंगे तो कोई बहुत दिक्कत नहीं है। फिर भी जो शिक्षक विषय वस्तु को बार बार दोहराते हैं, क्योंकि बड़े जब कक्षाएँ होती है तो उसमें पाठ्यक्रम लंबा होता है, समय कम रहता है, लेकिन छोटे कक्षाओं में क्या कहा जाता है कि बच्चों को ज्यादा से ज्यादा समय एक विषय वस्तु को समझने में देना चाहिए, ठीक है। तो आवृत्ति, आवृत्ति का सिद्धांत ये कहता है। फिर देखिएगा दसवां क्या है, लोकतांत्रिक या प्रजातांत्रिक मूल्यों का विकास। भाषा शिक्षण ऐसा होना चाहिए जो बच्चों के अंदर प्रजातांत्रिक मूल्यों का विकास कर सके, ठीक है। आगे आपने आप देखेंगे कि प्रगतिशील शिक्षा का जो अवधारणा है, प्रगतिशील शिक्षा के प्रवर्तक कौन थे? जी बिल्कुल आपके दिमाग में सही क्वेश्चन आ रहे होंगे मुझे लगता है। प्रगतिशील शिक्षा के प्रवर्तक थे जॉन डीवी। और जॉन डीवी जो थे, इनका ऐसा प्रगतिशील शिक्षा करता क्या है? बालक के संपूर्ण शक्तियों का विकास करता है, संपूर्ण शक्तियों का विकास करता है, ठीक है। और संपूर्ण शक्तियों का विकास इस तरह से करता है कि बालक जो है यह आपसी भेदभाव को छोड़कर छोड़कर, ठीक है, छोड़कर प्रजातांत्रिक रूप में तांत्रिक तरीके से अधिगम करे, ठीक है, अधिगम करे। तो जॉन डीवी का ये जो कॉन्सेप्ट है प्रगतिशील शिक्षा का, वर्तमान में एक क्वेश्चन ये भी आएगा, वर्तमान में सार्वभौमिक रूप से जो भी शिक्षण प्रक्रियाएँ हैं वो किस तथ्य पर आधारित है, किस सिद्धांत पर आधारित है? तो प्रगतिशील शिक्षा पर आधारित है। विद्यालयी शिक्षा जो भी है उसमें प्रगतिशील शिक्षा की जो अवधारणा है उसको पूरी दुनिया में लागू किया जा रहा है, ठीक है। तो प्रगतिशील शिक्षा जो है वैश्विक रूप से, वैश्विक रूप से आज के समय में ये प्रासंगिक है और इसको लागू किया गया है, ठीक है। अब देखिएगा टेट में भी आपका एक टॉपिक है जिसको शिक्षण सूत्र या शिक्षण सहायक सामग्री ये सब कहा जाता है, तो इसमें इसको भी देख लेते हैं। देखिए ध्यान से, शिक्षण सूत्र, शिक्षण सूत्र, ठीक है, क्या काम करता है भैया शिक्षण सूत्र? शिक्षण सूत्र को क्या काम करता है? अधिगम को प्रभावी बनाता है। अधिगम को क्या बनाता है? प्रभावी बनाता है। और शिक्षक को इसका प्रयोग करना चाहिए। क्यों करना चाहिए भैया? क्योंकि यह अधिगम को क्या बनाता है? प्रभावी बनाता है। अधिगम को कैसा बनाता है ये? प्रभावी बनाता है। तो कुछ शिक्षण सूत्रों के बारे में हम लोग जानेंगे। पहला है ज्ञात से अज्ञात की ओर।
तो जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, बच्चों को अधिगम कराने से पहले उस विषय वस्तु से संबंधित पूर्व ज्ञान, ठीक है, पूर्व ज्ञान जो बालक जानता है जानता है, उसी से शुरुआत करनी चाहिए। यानी कि बच्चों को उस विषय से संबंधित ऐसी बातों को बताना चाहिए जिनको वो पहले से क्या करना है, करता है, जानता है, ठीक है। उसी से उसी से पाठ को प्रारंभ जब आप करेंगे, उसके बाद उन चीजों को उस ज्ञान की ओर लेके जाएँगे जो वो नहीं जानता है, तो ये बहुत ही प्रभावी शिक्षण हो जाता है, ठीक है। तो इस नाते बच्चों को उनके पूर्व ज्ञान के साथ जोड़ने का प्रयास करना चाहिए। दूसरा देखिएगा, मूर्त से अमूर्त की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, मतलब कि बच्चों को पहले ऐसी चीजों के बारे में बताना चाहिए जो प्रत्यक्ष हों, जिनको छात्र छू सकें, ठीक है। उसके बाद उनको कल्पनाशील बातों के बारे में या कल्पनाशील वस्तुओं के बारे में जानकारी देने का प्रयास करना चाहिए। तीसरा क्या है, सरल से जटिल की ओर, मतलब बच्चों को पहले सरल अवधारणाओं के बारे में बताने का प्रयास करना चाहिए, फिर कठिन अवधारणाओं के बारे में बताने का प्रयास करना चाहिए। पूर्ण से अंश की ओर, देखिएगा, जैसे कि अगर हम कोई पाठ शुरू करते हैं तो सबसे पहले बच्चों को पाठ पढ़ाने से पहले एक सारांश प्रस्तुत कर देना चाहिए। क्या प्रस्तुत कर देना चाहिए? सारांश। इससे बच्चों को एक आइडिया लग जाता है कि हम किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं, तो उसका उसके प्रति एक इंटरेस्ट जग जाता है, रुचि जग जाती है। और जब रुचि कर जाता है तो उसके बाद से उन पाठों को जो है छोटे-छोटे अंश में ये सारांश प्रस्तुत कर दिया हमने पूरे पाठ का, फिर उसको छोटे-छोटे हमने क्या कर दिया, अंश में तोड़ करके हम क्या कर रहे हैं, उसको पढ़ा रहे हैं। इसी नाते कभी भी कोशिश शिक्षक को नहीं करनी चाहिए, खासकर भाषा शिक्षण जब हम कर रहे हैं, पढ़ाते समय एक ही दिन में पूरा पाठ खत्म कर देना। तरीका उसका यही है कि पाठों को छोटे-छोटे अंशों में तोड़ करके पढ़ाना चाहिए। तो हम इसकी शुरुआत पहले सारांश से करते हैं, उसके बाद से आगे की ओर हम बढ़ते हैं। फिर आगे देखिएगा नेक्स्ट नंबर पांचवा, विशिष्ट से सामान्य की ओर। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपने इसके पहले बाल विकास का सिद्धांत पढ़ा है। बाल विकास का सिद्धांत में हमने पढ़ा है कि जो बाल विकास होता है वो सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है, मतलब कि बालक पहले सामान्य क्रिया करता है फिर विशिष्ट क्रिया करता है। लेकिन जब अधिगम की बात करेंगे या शिक्षण की बात करेंगे तो वो हमेशा विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है। तो इसमें होता क्या है कि बालक को पहले विशिष्ट उदाहरण, विशेष उदाहरण दे करके उसकी अवधारणाओं को स्पष्ट करते हैं, फिर उसके बाद उस संपूर्ण विषय का सामान्यीकरण करते हैं। क्या करते हैं? संपूर्ण विषय का सामान्यीकरण, मतलब उसको संपूर्ण विषय के ऊपर क्या करते हैं, लागू किया जाता है। फिर छठवां देखिएगा, छठवां जो सूत्र हमारा है विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। विश्लेषण का मतलब होता है तोड़ना, संश्लेषण का मतलब होता है क्या, जोड़ना। ठीक है, जैसे हमने लिखा क्या, कमल, तो हमने लिखा क धन म धन ल ल, तो हमने कमल को पढ़ने के लिए इसको अलग अलग कर दिया, विश्लेषण कर दिया। ठीक, उसी तरह से हमने अगर मान लीजिए कहा कमली, तो क धन म धन ल धन बड़ी की मात्रा। ठीक, तो हमने पहले उसको तोड़ा तो बच्चों को समझ में आ गया कि ये कमल या कमली का निर्माण कैसे हुआ है। फिर हम उनको जोड़ करके पढ़ाते हैं, क धन म धन ल धन बड़ी की मात्रा कमली हो गया। ठीक है, तो इस प्रक्रिया को कहते हैं विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। सातवां देखिएगा, यह है प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की ओर। यह ऊपर वाले के जैसा ही है, मूर्त से अमूर्त की ओर, इसमें कुछ समझने की आवश्यकता नहीं है। फिर आठवां देखिएगा, अनिश्चित से निश्चित की ओर। इसका मतलब क्या है? भाषा अर्जन के हिसाब से इसको समझ सकते हैं। प्रारंभ में बच्चा भाषा अर्जन करता है, वो एक व्यवस्थित प्रक्रिया के तहत नहीं है। वह भाषा उसके माँ बाप जैसी भाषा बोलेंगे, अच्छी भाषा बोलेंगे, खराब भाषा बोलेंगे, वो ठीक उसी प्रकार की भाषा को क्या करता है, ग्रहण करता है। यानी कि बच्चे की जो प्रारंभिक भाषा होती है वो कैसी होती है? अस्पष्ट होती है। कैसी होती है? अस्पष्ट होती है और अनिश्चित होती है। फिर बच्चा जब फिर विद्यालय में आता है तो हम उसको निश्चित करते हैं, मतलब कि निश्चित का मतलब उस भाषा को निश्चित दिशा में ठीक है, परिष्कृत करने का काम करते हैं। परिष्कृत करने का काम हम करते हैं, उसको आ, सही तरीके से बदलने का काम हम करते हैं, ठीक है। तो देखिए साथियों, ये था हमारा शिक्षण सूत्र, ठीक है। अब इसमें एक टॉपिक हमारा और है, शिक्षण सहायक सामग्री। चलिए देखते हैं। शिक्षण सहायक सामग्री, इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं? TLM, teaching learning material. शिक्षण सामग्री क्या होता है? बिल्कुल आपको ये सब पता है, मुझे पता है कि आप सबको पता है, लेकिन आप देखें ध्यान से, भाषा को पढ़ाने में या भाषा को पढ़ाने में जो, हालाँकि हम यहाँ भाषा की बात कर रहे हैं ना, हिंदी भाषा की बात कर रहे हैं, इसलिए भाषा के बारे में बात कर रहे हैं। गणित की बात करेंगे तो गणित की बारे में लिखेंगे। तो भाषा को पढ़ाने में जो सामग्री प्रयोग की जाती है उसे ही हम क्या कहते हैं, शिक्षण सहायक सामग्री करते हैं। शिक्षण सहायक सामग्री के द्वारा ये एक्चुअल में है क्या, एक साधन है, ठीक है, जिससे शिक्षक को को विषय का अधिगम कराना आसान हो जाता है। ये एक ऐसा साधन है जिससे शिक्षक को विषय का अधिगम कराना क्या हो जाता है, बहुत ही आसान हो जाता है। समझ में आ रहा है? अब देखिएगा ध्यान से, शिक्षण सहायक सामग्री को ये करते क्या हैं, ये ज्ञान अर्जन को प्रभावशाली बनाते हैं। क्या बनाते हैं, ये देखिए, इसमें क्वेश्चन पूछेगा जरूर, याद रखिएगा। ज्ञान अर्जन को प्रभावशाली बनाते हैं, कक्षा की नीरसता को खत्म करते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर आपको कोई टॉपिक पढ़ानी है, ठीक है, तो जैसे मान लीजिए अगर महाराणा प्रताप के बारे में आप पढ़ा रहे हो, महाराणा प्रताप के आप फोटो ले आए, महाराणा प्रताप का भाले का फोटो लाए, महाराणा प्रताप के ढाल का फोटो लाए जो म्यूजियम में रखे गए हैं, तो बच्चा इसमें देख करके बड़ा इंटरेस्ट आएगा, ये तो बड़ा खतरनाक है, इतने बड़े थे महाराणा प्रताप, उनके घोड़े का कोई फोटो लाए, इस तरह का कोई चीज अगर हम करते हैं तो ये सहायक सामग्रियाँ जो है ये कंटेंट को समझने में बड़ी हमारी मदद करती हैं, ठीक है।
और इसका एक और फायदा है, सबसे फायदा क्या है कि छात्र सक्रिय रहते हैं, क्योंकि आपको पता है ना कि छात्र अगर सक्रिय नहीं है तो हमारी सारी मेहनत क्या हो जाएगी, चौपट हो जाएगी, ठीक है। और शिक्षण सहायक सामग्रियाँ चूंकि हमारे सामने होती हैं और आपको पता है कि जब भी बच्चा कोई प्रत्यक्षीकरण के द्वारा अधिगम करता है तो उसकी ज्ञानेंद्रियां जो हैं उसकी काफ़ी सहायता करती हैं उसके अधिगम को करने के लिए। तो इसमें इसके द्वारा एक चीज़ और है कि बच्चे के ज्ञानेंद्रियों का क्या होता है, विकास होता है और उनमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण, दृष्टिकोण पैदा होता है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण क्या होते हैं, जागृत होता है। समझ में आ रहा है। शिक्षण सहायक सामग्रियां कितने प्रकार की होती हैं, तो देखिए ध्यान से, शिक्षण सहायक सामग्रियां जो हैं ये चार तरह की होती हैं। पहला है दृश्य सामग्री, जो हमको दिखाई देती है। कौन कौन से दृश्य सामग्री में आएंगे, ठीक है, आप देख लीजिए ध्यान से, जैसे कि श्यामपट्ट, श्यामपट्ट, ठीक है, चार्ट पेपर, जो भी चीजें हैं ये सब दृश्य में आएंगी। दूसरा है श्रव्य, श्रव्य में क्या आएगा, सुन करके, रेडियो, ग्रामोफोन, टेप रिकॉर्डर, ये किसमें आएगा आपका, श्रव्य में आएगा। तीसरा क्या है, दृश्य, मतलब देख करके, इसमें क्या आएगा, ये बड़ा प्रभावी होता है क्योंकि इसमें छात्र देखो, एक चीज और देखिएगा, श्रव्य जो है ये प्रभावी होता है लेकिन दृश्य वाले से कम, क्योंकि इसमें बच्चा देख भी सकता है, सुन भी सकता है। तो टेलीविजन हो गया, फिल्म हो गया, और वर्तमान समय में प्रोजेक्टर भी काफ़ी क्या है, प्रभावी है। और एक और है क्रिया सहायक सामग्री। आज के ज़माने में इसका भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और बच्चे बहुत इसमें जो है इंटरेस्ट लेते हैं। जैसे भ्रमण करना, जिसको हम कहते हैं कि एजुकेशनल टूर, ये भ्रमण कैसा हो सकता है, किसी ऐतिहासिक स्थान का हो सकता है, ठीक है। और ये भी कई तरह का होता है। जैसे अगर हम इतिहास विषय के तहत अगर कुछ कर रहे हैं तो हम किसी ऐतिहासिक स्थान का भ्रमण कर लें, संग्रहालय का भ्रमण कर लें, ठीक, संग्रहालय का भ्रमण कर लें, किसी उद्यान का भ्रमण कर लें। और अगर विज्ञान विषय का मान लीजिए हम कर रहे हैं तो उसमें क्या करेंगे, किसी कारखाने का भ्रमण कर लें, समझ में आ रहा है। तो ये सारी चीजें हैं। अच्छा, अगर कोई आपसे पूछे कि इसमें कौन सी, अ, कौन सी सहायक सामग्री सबसे ज्यादा प्रभावी होती है, तो दृश्य सहायक सामग्री सबसे प्रभावी होती है। क्यों प्रभावी होती है, इसका भी उत्तर आपके पास होना चाहिए। प्रभावी इसलिए होती है क्योंकि इस माध्यम में बच्चा जो है सर्वाधिक ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग करता है। सर्वाधिक ज्ञानेंद्रियों का क्या करता है, ज्ञानेंद्रियों या इंद्रियों का प्रयोग करता है।
ठीक है, बच्चा जो है सर्वाधिक ज्ञान इंद्रियों का प्रयोग करता है। और एक चीज और है, दृश्य वाला जो है यह बहुआयामी बुद्धि के सिद्धांत पर भी काम करता है। बहुआयामी बुद्धि के सिद्धांत पर कार्य करता है, इसलिए बहुत ज्यादा ये इंपॉर्टेंट आपका होता है। अब देखिए एक चीज और देखिएगा, भाषा शिक्षण, भाषा शिक्षक के गुण, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। याद रखना कि हमको जो पढ़ने, हम जब पढ़ते हैं तो इसमें दो तीन चीजें हैं, बोल अच्छे से आना चाहिए हमको। छात्र के संदर्भ में और शिक्षक के संदर्भ में बात करनी है। तो देखिएगा भाषा शिक्षक के गुण, शिक्षक के गुण, भाषा शिक्षक के क्या गुण हैं? पहला तो भैया चरित्रवान होना चाहिए। चरित्रवान इसलिए क्योंकि भाषा एक भावों वाला विषय है, यानी बच्चा सामूहिक रूप से प्रभावित होता है, ठीक है। फिर देखिएगा मानसिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए। तीसरा, भाषा शैली सुंदर होनी चाहिए। दूसरी चीज यह मनोविज्ञान, एक बात याद रखना, यह सभी विषयों के लिए है। एक शिक्षक को सबसे ज्यादा किस बात पर फोकस करना चाहिए? बच्चे के बाल मनोविज्ञान का, और उसको बच्चे के बाल मनोविज्ञान का ज्ञान अच्छा होना चाहिए। मनोविज्ञान का ज्ञान बच्चे के शिक्षक के पास होना चाहिए। उसके बाद विषय में दक्षता हो, विषय में क्या हो, उसकी दक्षता हो। फिर देखिएगा वो धैर्यवान हो। एक बात याद रखना, एक शिक्षक को धैर्यवान होना ही चाहिए, क्योंकि इसका कारण क्या है? धैर्यवान होने का कारण ये है कि जैसे कोई ये कक्षा है ना, तो उसमें दस तरह के बच्चे होते हैं और सबकी सीखने की गतियां क्या होती हैं, अलग-अलग होती हैं। सबकी जो है सीखने की गतियां अलग-अलग होती हैं। तो इस नाते सबको अधिगम सुनिश्चित करने के लिए हमको करना क्या चाहिए कि हमको धैर्य रखना चाहिए, यानी सब तक, जब तक बच्चों को नहीं आ जाए तब तक हमको पढ़ाने की प्रयास करना चाहिए, सिखाने का प्रयास करना चाहिए, ठीक है। तो एक शिक्षक को धैर्यवान और सहनशील होने की आवश्यकता है, ठीक है। और तीसरा, वैयक्तिक विभिन्नताओं को पहचानना आना चाहिए। शिक्षकों को प्रशिक्षित क्यों किया जाता है, इतने सारे ट्रेनिंग्स क्यों दिए जाते हैं? क्योंकि उनके अंदर ये सारे कौशल का विकास हो सके, ठीक है, कि वो बच्चे की विभिन्नताओं को, अभिरुचियों को और योग्यताओं को क्या कर सकें, पहचान सकें।
ठीक है, योग्यताओं को क्या कर सकें, वो पहचान सकें। ठीक है, अब अगला है, इसमें हमको देखना है हिंदी भाषा शिक्षण की विधियाँ। हिंदी भाषा शिक्षण की विधियाँ, हिंदी भाषा शिक्षण की विधियाँ कितनी विधियाँ हैं आप देख लीजिए स्वयं। पहला है गद्य शिक्षण, दूसरा है पद्य शिक्षण, तीसरा है रचना शिक्षण और चौथा है व्याकरण शिक्षण। ठीक है, तो यहाँ से आपको एक बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाती है कि हिंदी भाषा शिक्षण की कुल कितनी विधियाँ हैं, चार विधियाँ हैं। पहला है गद्य शिक्षण, दूसरा है पद्य शिक्षण, रचना शिक्षण और क्या है व्याकरण शिक्षण। ठीक है, अब इसमें समझना है कि गद्य शिक्षण के बारे में हम बात करेंगे, तो चलिए एक एक करके हम लोग समझते हैं। देखिएगा, पहला है गद्य शिक्षण। गद्य शिक्षण क्या करता है, देखिए ध्यान से। गद्य शिक्षण क्या करता है, छात्रों में अर्थ ग्रहण करने की क्षमता, ठीक, शब्द भंडार की वृद्धि, स्मरण शक्ति, सृजन शक्ति, मौखिक एवं लिखित अभिव्यक्ति एवं लिखित अभिव्यक्ति की क्षमताओं का विकास करता है। तो छात्रों में अर्थ ग्रहण करने की क्षमता, शब्द भंडार की वृद्धि, स्मरण शक्ति, सृजन शक्ति, मौखिक एवं लिखित अभिव्यक्ति की क्षमताओं का क्या करता है, विकास करता है। ठीक है, गद्य शिक्षण की, गद्य शिक्षण की विधियाँ, देखिएगा, गद्य शिक्षण की दो विधियाँ हैं। पहली है अर्थबोध विधि। यह विधि जो है यह मनोवैज्ञानिक विधि नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें शिक्षक क्या करता है, हाथ में पुस्तक लेकर और वाचन करता है, हाथ में पुस्तक लेकर पढ़ता है और शब्द विद्यार्थी शब्दार्थ बताते हुए उसकी व्याख्या करता है। तो ये एक नीरस तरीका है। दूसरा क्या है, आदर्श विधि। आदर्श विधि क्या है? यह एक मनोवैज्ञानिक विधि है, क्योंकि यह मनोवैज्ञानिक क्योंकि यह मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है, सिद्धांतों पर आधारित है, ठीक है। इस नाते यह एक क्या है, आदर्श विधि है और इसके द्वारा किसी बालक का सर्वांगीण विकास होता है, ठीक है ना। बालक का क्या करता है, सर्वांगीण विकास होता है। अच्छा, इसमें एक चीज और देखिएगा, हर्बर्ट के अनुसार गद्य शिक्षण के सोपान सोपान तो इसमें हर्बर्ट ने पंचपदी प्रणाली का विकास किया था, गद्य शिक्षण के पंचपदी प्रणाली। तो इसमें याद रखना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हर्बर्ट ने हर्बर्ट के गद्य शिक्षण की पंचपदी प्रणाली, ठीक है, तो पंचपदी प्रणाली प्रस्तुत किया था। ऊपर में पहला क्या होता है, प्रस्तावना, ठीक है, प्रस्तावना। प्रस्तावना में हम क्या करते हैं, उद्देश्य प्रस्तुत करते हैं जो बच्चों को अपनी तरफ आकर्षित करता है। फिर दूसरे नंबर पे था आता है उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन में हम किस पर फोकस करते हैं, एक समस्यात्मक प्रश्न लेकर के बच्चों के समक्ष आने का प्रयास करते हैं, जहाँ से हम अपने विषय का सामान्यीकरण कर सकें। उसके बाद से जब समस्यात्मक प्रश्न हमारे समक्ष आ जाता है तो हम उसका प्रस्तुतिकरण करते हैं, प्रस्तुतिकरण करते हैं। एक बात याद रखना कि प्रस्तुतिकरण में पुनरावृत्ति भी शामिल होते हैं। पुनरावृत्ति मतलब दोहराना। प्रस्तुतिकरण में प्रस्तुतिकरण का ही एक हिस्सा होता है क्या, पुनरावृत्ति भी। तो कभी अगर ये पूछता है कि पुनरावृत्ति क्या प्रस्तुतिकरण का हिस्सा है, तो हम बोलेंगे है। फिर उसके बाद से बोध प्रश्न, बोध प्रश्न क्या होते हैं? बच्चे को समझ में आया कि नहीं आया, इसके लिए जिन प्रश्नों का इस्तेमाल करते हैं उनको हम क्या कहते हैं? बोध प्रश्न। फिर हम देते हैं क्या? गृह कार्य। तो हर्बर्ट के गद्य शिक्षण की पंचपदी प्रणाली यही है कि सबसे पहले प्रस्तावना, फिर उसके बाद उद्देश्य कथन, फिर क्या हो गया? प्रस्तुतिकरण, फिर बोध प्रश्न, इसलिए बोध प्रश्न है, फिर उसके बाद से क्या होते हैं हमारे गृह कार्य, ठीक है। चलिए अब अगला नंबर आता है हमारा पद्य शिक्षण यानी कविता शिक्षण का। तो देखते हैं पद्य शिक्षण या कविता शिक्षण, इसका क्या उद्देश्य होता है? पद्य शिक्षण या कविता शिक्षण क्या है? छात्रों में कल्पना शक्ति, ठीक है। आपने देखा होगा कि कविताओं के अलग-अलग विधाएँ हैं। कबीर के बारे में बात करें, मीरा के बारे में बात करें, रसखान के बारे में बात करें, तो सबकी अलग-अलग विधाएँ हैं और उन्होंने अलग-अलग तरह से कल्पनाएँ किया है समाज की समस्याओं के बारे में, ईश्वर के बारे में, ठीक है। तो इस नाते छात्रों में कल्पना शक्ति का विकास होता है और इसके द्वारा रसास्वादन किया जा सकता है, मतलब कि हम महसूस कर सकते हैं, उस विषय को महसूस कर सकते हैं, ठीक है। कविता पद शिक्षण के द्वारा भाषा तत्वों का हमें ज्ञान होता है, ठीक है। पद शिक्षण हमारे शरीर में ऊर्जा भरता है और ऊर्जा भरता है, इसके द्वारा बच्चा देश प्रेम, मानव प्रेम के लिए प्रेरित होता है, ठीक है। इतनी शक्ति होती है आपके पद्य शिक्षण में, ठीक है। और इसके द्वारा सुनकर भाव ग्रहण कर, जैसे कि कोई बड़ा अच्छा गाना गाया, बहुत मधुर गाना गाया, ठीक है, जैसे ये वाला गाना हम लोग सुनते हैं, गुजरने वाली हवा बता मेरा इतना काम करेगी करेगी क्या, मेरे गांव जा मेरे माँ को प्रणाम कर। तो ये जो गाना हम सुनते हैं तो हमारे मन में भाव आता है, हमारे आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो इसके द्वारा हम क्या करते हैं कि पद्य शिक्षण में इतनी ताकत होती है कि सुनकर हम क्या कर सकते हैं, भाव ग्रहण करने की योग्यता आ जाती है। और अगर कोई व्यक्ति के अंदर ये योग्यता नहीं है, इसका मतलब कि उसने अपने संवेगों को पूरा कंट्रोल कर लिया है, ठीक है। वो एक साधारण व्यक्ति नहीं होता है। यानी कि कोई एक ऐसी बात हो जिस पर आदमी को रोना चाहिए और कोई रोता नहीं है ना, तो उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम है भाई। ऐसे लोगों से थोड़ा दूर ही रहना, रहने की आवश्यकता है, क्योंकि ऐसे लोग किसी का मर्डर भी कर देना तो उनको ज़्यादा दुख नहीं होने वाला है, ठीक है। अब देखिएगा पद्य शिक्षण की विधियां, पद्य शिक्षण की विधियां, ठीक, पद्य शिक्षण को दो कैटेगरी में हम बांट सकते हैं। पहला पद्य शिक्षण हम प्राथमिक के बच्चों के लिए कर रहे हैं, यानी प्राथमिक स्तर, तो हम यहाँ पे प्राथमिक स्तर के लिए ही बात करेंगे, ठीक है। और दूसरा होता है हमारा उच्च माध्यमिक स्तर, तो हम उच्च माध्यमिक स्तर की बात में बात नहीं करेंगे, केवल प्राथमिक स्तर में। तो प्राथमिक स्तर में एक होता है गीत विधि, हम खूब सुंदर गा करके हम बच्चों को पढ़ाएँ, ठीक है। दूसरा होता है अभिनय विधि, मतलब कि आपने देखा होगा जो अच्छे टीचर होते हैं वो किसी गाने को हाथों से इशारा करके, ठीक है, जैसे मछली जल की रानी अगर बच्चों को सिखा रहे हैं तो हाथों से मछली बना करके, हाथों को हिला करके जब सिखाते हैं तो इसको अभिनय विधि कहते हैं, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे एक अर्थबोध विधि होता है, ठीक है। तो जो साधारण शिक्षक होते हैं हिंदी का, वो अर्थ बताते हुए जो है बच्चों को इसके बारे में करते हैं, ठीक है। तो इसमें अर्थबोध विधि में क्या होता है, शिक्षक ज़्यादा सक्रिय रहता है, शिक्षक अधिक, बच्चों को उतना मज़ा इसमें नहीं आता है, क्योंकि इसमें अगर शिक्षक गा करके नहीं कुछ कहता है तो उसमें उतना इंटरेस्ट बच्चों में नहीं आता है, ठीक है। अच्छा, अब देखो उच्च प्राथमिक, उच्च माध्यमिक हो गया, यहाँ पे एक उच्च प्राथमिक भी कर लेते हैं, उच्च प्राथमिक स्तर यानी कि छः से आठ। तो उच्च प्राथमिक के लिए दो विधियाँ हैं इसमें, एक है व्याख्या विधि कि हम उसने शिक्षक ने क्या किया, कविता पढ़ा और कविता का जो है व्याख्या करता है। व्याख्या का मतलब कि उसमें कौन-कौन से भाव हैं, कौन-कौन से छंद हैं, अलंकार हैं, इन सभी का ज्ञान बच्चों को क्या करता है, कराता है। और एक नया देखिएगा नाम आपको मिलेगा खंडान्वय विधि। खंडान्वय विधि जो होता है इसको प्रश्नोत्तर विधि कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, प्रश्नोत्तर विधि, ठीक है। प्रश्नोत्तर विधि में विश्लेषण और संश्लेषण दोनों विधियाँ अपनाई जाती हैं। इसमें क्या होता है, विश्लेषण और संश्लेषण दोनों विधियाँ अपनाई जाती हैं। समझ में आ रहा है? तो ये तो था आपका पद्य शिक्षण की विधियाँ, ठीक है। इसके बाद से हम बात करेंगे रचना शिक्षण। चलिए, रचना शिक्षण, रचना शिक्षण क्या होता है? रचना भाई आपको पता होगा, रचना क्या होता है? विचारों को लिखना या बोलना, विचारों को लिखना या बोलना, यही हमारा क्या है? रचना शिक्षण। जैसे बच्चों को लिखना सिखाते हैं हम शुरू शुरू में, तो इसकी विधियाँ कौन कौन सी हैं? तो देखिएगा, रचना शिक्षण की विधियाँ कौन कौन सी विधियाँ हैं। पहला है देखो और रचो। जैसे छोटे बच्चों में आपने देखा होगा डॉट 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 बना होता है, लड़के क्या करते हैं उसको मिलाते हैं ना। जैसे मान लीजिए कि अगर अगर कुछ ये डॉट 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 बना हुआ है तो बच्चों को हम कहते हैं कि इसको मिलाओ, तो वो मिला करके उसको कंप्लीट करता है। तो देखो और रचो इसको बोलते हैं। दूसरा है शब्द प्रधान विधि। शब्द में बच्चों को पहले शब्द बताए जाते हैं, फिर विद्यार्थी उनका क्या करता है, प्रयोग करता है। ठीक है, पहले शब्द बताए जाते हैं, फिर विद्यार्थी उनका क्या करता है, प्रयोग करता है। फिर है चित्र रचना विधि। ठीक है, ये देखिएगा, यह एक मनोवैज्ञानिक विधि है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रचना की सबसे, रचना करने की सबसे मनोवैज्ञानिक विधि क्या, कौन सी है, विधि कौन सी है? तो ये है मनोवैज्ञानिक विधि। क्यों? क्योंकि इसमें बच्चों को चित्र दिखा करके कहानी बनाने के लिए कहते हैं। ठीक है, क्या बनाने के लिए कहते हैं? कहानी बनाने के लिए कहते हैं। तो देखिएगा इसके क्या है, बच्चों के अंदर कल्पनाशीलता का विकास होता है। बच्चे कल्पना करते हैं, ठीक है, कि इसके द्वारा कौन सी कहानी बन सकती है या कौन कौन से प्रसंग उसके अंदर आ सकते हैं। एक होता है प्रश्नोत्तर विधि। प्रश्नोत्तर विधि में क्या करते हैं कि उचित क्रम में प्रश्नों को पूछा जाता है। उचित क्रम में प्रश्न पूछकर हम रचना कराते हैं। फिर एक और है अनुकरण विधि। अनुकरण विधि क्या होता है? जैसे मान लीजिए कि बच्चों को हमने 26 जनवरी का निबंध लिखना बताया है, ठीक है, तो 26 जनवरी के निबंध के आधार पर अगर हम कहते हैं कि तुमको 15 अगस्त पर निबंध लिखना है, तो ये बच्चा किस विधि के तहत कहेगा? अनुकरण करेगा। यानी कि 26 जनवरी के कंटेंट को स्मरण करके उसके आधार पर उसको अनुकरण करके 15 अगस्त पर निबंध लिखेगा। उसी तरह से गणित में भी ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि बच्चा <coughs> को जब एक कोई सवाल हम बता देते हैं तो बच्चा क्या करता है, उसी के जैसा जब आप एक दूसरा सवाल उसके सामने प्रस्तुत करेंगे तो बच्चा उसको एकदम कॉपी करने का प्रयास करेगा। केवल वहां पे कैलकुलेशन अंतर हो जाएगा, दोनों की प्रक्रिया क्या होगी, एकदम समान होगी। तो जैसे ये क्या हो गया, 26 जनवरी के आधार पर आधार पर 15 अगस्त पर निबंध निबंध लिखना। ये आपका हो गया कौन सी विधि? अनुकरण विधि, ठीक है। अब लास्ट एक हमारा जो बचता है इसको हम लोग देख लेते हैं, ये क्या है आपका, ठीक है, देखिएगा। तो हमारे कौन कौन सी विधियाँ इसमें आपकी आ गई, देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे गद्य शिक्षण, पद्य शिक्षण, रचना शिक्षण और व्याकरण शिक्षण। तो इसके बीच में ही व्याकरण शिक्षण देखते हैं। व्याकरण शिक्षण देखिएगा, व्याकरण क्या होता है? व्याकरण क्या होता है? भाषा को सीखने की नियमावली, भाषा को सीखने की नियमावली जिसके अंतर्गत हम भाषा को क्या करते हैं, सीखते हैं, ठीक है। इसी को भाषा का नियामक शास्त्र कहते हैं, भाषा का नियामक शास्त्र भी कहते हैं। समझ में आ रहा है? व्याकरण शिक्षण की विधियां कौन-कौन सी है देख लेते हैं। शिक्षण की विधियां देखते हैं। सबसे पहला है निगमन विधि या सूत्र विधि। संस्कृत में ये बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होता है। इसमें बच्चों को पहले नियम बता दिए जाते हैं, फिर उसका इस्तेमाल करने के लिए कहा जाता है, ठीक है। दूसरा है आगमन विधि, इसको कहते हैं सूत्र निर्माण विधि। इसमें बच्चों को उदाहरण दिए जाते हैं और छात्र उसकी विधियों का स्वयं निर्माण करता है, ठीक है, निर्माण उसके नियम को खोज करने का प्रयास करता है। तो ये आगमन विधि में नियमों की खोज करवाया जाता है, इसके लिए हम उसको सटीक उदाहरण देते हैं। और जबकि निगमन विधि में उदाहरण पहले सूत्र बता दिए जाते हैं, नियम बता दिए जाते हैं, फिर उसका वो सीधे इस्तेमाल करता है, ठीक है। एक और है जिसको हम कहते हैं आगमन निगमन विधि।
एक बात याद रखिएगा, यह शब्द जहां पर भी आ गया वो सबसे प्रभावी हो जाता है। यह सबसे प्रभावी विधि है, समझ में आ रहा है। तो आगमन के द्वारा व्यक्ति बालक क्या करता है, नियमों की खोज करता है और निगमन के द्वारा उस नियम का क्या करता है, मतलब इसमें दो चीजें हैं। आगमन के द्वारा पहले बालक ने क्या किया, नियम खोजा, और निगमन में क्या करते हैं, उस नियम का अभ्यास करते हैं, तो उसके नियम का जो है फिर क्या करेगा, निगमन विधि के द्वारा नियम का वो अभ्यास करेगा। इसी नाते यह विधि सबसे उत्तम विधि है, ठीक है। फिर देखिएगा भाषा संसर्ग विधि। भाषा संसर्ग विधि क्या है, इसमें हम व्याकरण का सैद्धांतिक ज्ञान देते हैं। व्याकरण का सैद्धांतिक ज्ञान दिया जाता है और उसके व्यवहारिक पक्ष पर पक्ष पर बल, मतलब जैसे बहुत सारे टीचर क्या करते हैं, जब पाठ को पढ़ा रहे होते हैं तो उस पाठ में ही जो ग्रामर आता है, जो व्याकरण आता है, उसको वहीं पर बता देते हैं कि इसका इस तरह से इस्तेमाल कर किया गया है, ठीक है। और इसमें क्या किया जाता है, बच्चों को स्वयं जब वो पढ़ते हैं तो स्वयं व्याकरण के संदर्भ में जो है वो ज्ञान करने का प्रयास करते हैं, खोजने का प्रयास करते हैं, क्योंकि उसके संबंधित उदाहरण टीचर जो है पढ़ाते समय ही उनको क्या कर दिया है, दे दिया गया है। तो देखिएगा ये विधि जो है, जो भाषा संसर्ग विधि है, ये लंबे समय के लिए ज़्यादा उचित है कि अगर मान लीजिए छः सात आठ में एक ही टीचर बच्चे को पढ़ाता है तो धीरे धीरे उस बच्चे का इतना अच्छा कॉन्सेप्ट अवधारणा विकसित हो जाएगा व्याकरण के संदर्भ में कि बिना अतिरिक्त व्याकरण पढ़ाए ही बच्चों को व्याकरण की सभी अवधारणाएं जो हैं अच्छे से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। इसके बाद से समवाय विधि देखिएगा, ठीक है। यह समवाय विधि जो है भाषा संसर्ग विधि की तरह से ही है, लेकिन यह भाषा संसर्ग से उत्तम है। यह भाषा संसर्ग से उत्तम विधि है, ठीक है। इसके अंतर्गत होता क्या है, इसके अंतर्गत रचना, कहानी, पद्य की शिक्षा के साथ पद्य की शिक्षा के साथ व्याकरण की शिक्षा दी जाती है, यानी उसी के तरह से होता है। मतलब जैसे मैंने कहा ना कि उसी के साथ साथ उसी के साथ साथ व्याकरण भी, जैसे इसमें भाषा संसर्ग में अलग से व्याकरण नहीं बताया गया, उसी उदाहरण में शामिल किया गया, लेकिन समवाय में उसी के साथ अलग से व्याकरण भी बता दिया जाता है, जिसके द्वारा बच्चों का कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर हो जाता है। समझ में आ रहा है? वर्तमान समय में आ, हिंदी भाषा शिक्षण की एक और विधि बड़ी प्रचलित हो रही है। दो विधियां हैं, ठीक है। तो एक कहानी शिक्षण है और दूसरा जो है नाटक शिक्षण है, ठीक है। नाटक शिक्षण और कहानी शिक्षण, तो इसको भी आप समझ सकते हैं। नाटक शिक्षण में जैसे नाटक करके हम किसी बच्चों को जो है नाटक पढ़ाने का प्रयास करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमने देखा कि आ, हिंदी जो है pedagogy या हिंदी शिक्षा शास्त्र के जो महत्वपूर्ण बिंदु थे उसको हम लोगों ने यहाँ पे शामिल किया। इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपके परीक्षा में सीधे सीधे आएंगे, ठीक है। तो एक हम लोग देख लेंगे, एग्जाम्पल के तहत उसको समझ लेंगे, कुछ प्रश्नों की प्रैक्टिस करेंगे हम लोग अगले वीडियो में। तो तब तक आप इनको जो है एक बार पूरे वीडियो को एक बार देख लीजिएगा, आपको बहुत सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे। सभी का धन्यवाद, ठीक है।